Hello everyone, welcome. English grammar का पहला सेशन है ये। Parts of Speech पढ़ेंगे। आप सभी को Parts of Speech पता होगा, लेकिन जिस तरह से मैं पढ़ाऊँगा आप लोगों ने नहीं पढ़ा होगा। There are eight different Parts of Speech. चलिए स्टार्ट करते हैं नाउन्स से। नाउन किसे कहते हैं? किसी चीज़ को नाम देना नाउन होता है। Noun is from Latin nomen. Nomen मतलब नेम। तो essential meaning of noun is the name of something. वो समथिंग एक पर्सन, एनिमल, प्लेस या थिंग भी हो सकती है, या फिर किसी क्वालिटी को नाम देना, किसी आइडिया को नाम देना, किसी एक्शन को नाम देना, किसी कंसेप्ट को नाम देना, किसी सोच, किसी परंपरा, बेसिकली किसी चीज़ को भी नाम देना नाउन होता है। ओके, दूसरा है हमारे पास प्रोनाउन। लैटिन प्रो का मतलब होता है फॉर, तो a word used for a noun is pronoun. ठीक है, हम रूट वर्ड से पढ़ रहे हैं Parts of Speech, इससे समझने में बहुत आसानी होगी आप सभी को। वैसे प्रीफिक्स प्रो का मतलब फॉरवर्ड, इन फ्रंट ऑफ भी होता है, जैसे कि प्रोट्रूड। इस वर्ड में प्रो का मतलब है फॉरवर्ड, लेकिन जो प्रोनाउन है इसमें प्रो का मतलब है फॉर। आगे बढ़ते हैं, एडजेक्टिव। एड का मतलब हो गया टू या फिर टुवर्ड्स, जेक्ट का मतलब हो गया थ्रो। तो एडजेक्टिव है एक ऐसा word thrown towards a noun. Actually it's a modifier for a noun. किसी भी रूट को याद करने का सबसे अच्छा तरीका होता है हम उसको उस वर्ड में पढ़ें जिससे हम ऑलरेडी फेमिलियर हैं, जैसे कि इंजेक्शन। इन हो गया हमारा इन, जेक्ट का मतलब हो गया थ्रो, तो injection is a throwing in. आप सभी ने कोविड की वैक्सीन ली होगी, तो इंजेक्शन में उस वैक्सीन को हमारे बॉडी के अंदर थ्रो किया गया था। ओके, या फिर प्रोजेक्टर, आप सभी को पता होगा क्लासरूम में प्रोजेक्टर लगा होता है, वो लाइट को थ्रो करता है। एडवर्ब देखते हैं। एड का मतलब टू या फिर टुवर्ड्स, तो एडवर्ब एक ऐसा वर्ड हो गया, and adverb is a word towards a verb, it's a modifier for a verb. ये है हमारा हिंदी में कहते हैं क्रिया विशेषण, ये वर्ब को मॉडिफाई करता है। जैसे राम फाइट्स ब्रेवली, यहाँ ब्रेवली एक एडवर्ब है जो कि फाइट के लिए एज अ मॉडिफायर काम कर रहा है। वो राम के बारे में कुछ नहीं बता रहा, राम बहादुर है वो ऐसा नहीं कह रहा है, वो ये कह रहा है कि राम बहादुरी से लड़ता है।
ठीक है? वैसे एडवर्ब एक वर्ब के साथ साथ किसी एडजेक्टिव या फिर किसी दूसरे एडवर्ब को भी मॉडिफाई कर सकता है, या फिर वो किसी सेंटेंस को भी मॉडिफाई करता है और वो टाइम, मैनर, प्लेस या डिग्री को बताता है। जैसे अराइव्ड अर्ली में अर्ली एक एडवर्ब है जो कि टाइम को बता रहा है। रन्स स्लोली में स्लोली एक एडवर्ब है जो कि मैनर को बता रहा है। स्टेड होम में होम एक एडवर्ब ऑफ प्लेस है जो कि प्लेस को बता रहा है। एक्चुअली होम तो नाउन है, लेकिन यहाँ पर एज एन एडवर्ब यूज़ किया गया है। वर्क्स हार्ड में हार्ड एक एडवर्ब है जो डिग्री किस हद तक वो काम करता है उसको बता रहा है। फिफ्थ है हमारा प्रीपोजिशन। प्री मतलब बिफोर, तो preposition is a word placed before a noun. एक ऐसा वर्ड जो कि नाउन के साथ यूज़ होता है, नाउन प्रोनाउन या नाउन फ्रेज के साथ यूज़ होता है टू शो डायरेक्शन, लोकेशन और टाइम, और टू इंट्रोड्यूस एन ऑब्जेक्ट, जैसे ऑन, इन, ये सारे। कंजंक्शन, कौन का मतलब हो गया विथ या टुगेदर। जंक मतलब ज्वाइन या फिर कनेक्ट, तो कंजंक्शन हो गया ज्वाइनिंग विथ या फिर ज्वाइनिंग टुगेदर। तो कंजंक्शन एक ऐसा वर्ड जो कि ज्वाइन करता है, it is use to connect, एक ऐसा वर्ड जो कि ज्वाइन करता है किसी क्लॉजेस को या फिर एक से ज़्यादा सेंटेंसेस को, जैसे and, but, if, although. Okay, interjection, inter मतलब बिटवीन, तो अ वर्ड थ्रोन, जेक्ट का मतलब थ्रो, तो a word thrown between. Interjection एक ऐसा वर्ड है जो कि फीलिंग को बताता है रैदर देन मीनिंग, मतलब वो ऐसे ही थ्रो कर दिया गया है फीलिंग को बताने के लिए, उसका मीनिंग से कोई रिलेशन नहीं है, जैसे कि ओह, अलास, इस तरह से। नेक्स्ट है हमारा verb. Verb comes from Latin verbum, जिसका मतलब होता है वर्ड। वर्ब को हम वर्ड इसीलिए कहते हैं क्योंकि किसी भी सेंटेंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड हमारा वर्ब होता है। आप सभी को, अ, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट से पता होगा कि वर्ब कितनी इंपॉर्टेंस रखता है किसी भी सेंटेंस में। तो ये थे हमारे आठ पार्ट्स ऑफ स्पीच। ये pdf आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में उस, इसके लिंक मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। एक अलग तरीके से हमने पढ़ा। वर्ड पावर मेड इजी की भी अगली वीडियो जल्दी आएगी। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ उसे लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी ने मुझे इतना समय दिया, थैंक यू सो मच।